आज की इस वीडियो में इस डिजिटल क्लोग को आप लोगों को बनाने बताऊंगा सो गाइस लेट्स गेट इंटु दे वीडियो यह डिजिटल क्लोग 12 आवा का है और इसमें से तीन बटन्स लगे हुए हैं जिसमें से पहला है एडजर्स्ट का दूसरा है आवा को चैंज करने का और तीसरा है मिनट को चैंज करने का गाइस इसमें मैं एक डॉट एलिडी को भी लगाया हूँ जो की परते एक सेकेंड में ब्लिंक भी करेगा तो अब चलिए इस डिजिटल क्लोग को बनाते हैं इस क्लोग को बनाने के लिए हमें चोई यह 6mm का MDA बोर्ड और कुछ इस परकार से मैंने उसमें से ड्रिल कर लिया है इस फ्रेम में मैंने 4 डिजिट के लिए ड्रिल किया हुआ है एकदम एक्जक्ट म ले सकते हो रेड, ग्रीन, ब्लू जो कलर चाहे आप उस कलर का ले सकते हो और हमें इन सारे LED को एके करके चेक भी कर लेना है अब इस फ्रेम को एक ऐसे जगापे हमें होल्ड करना है जहां से यह हिले डूले ना मैं यहां पर फोर आम सॉल्डिंग स्टेशन में फिक्स कर रह LED को कुछ इस परकार से इंसर्ट करना है कि LED के positive leg बाहर साइड में होना चाहिए अब लगाएखे LED के positive leg को कुछ इस तरह से हमें fold कर लेना है और इसके जो extra wire से से हमें काट लेना है और फिर इसे हमें solller कर देना है यहाँ पे positive wire यह complete हो जाएगा उसके बाद 4 अलग LED के cathode वाले leg को मतलब कि LED के negative leg को हमें solar करना है Guys यहाँ पर अलग segment के negative leg को अलग में solar करना है जैसे कि 4 LED है तो 4 LED के cathode को एक साथ solar करेंगे और दूसरा 4 LED के cathode को एक साथ solar करेंगे उसके बाद बचे हुए segment में LED को insert करके कुछ इसी तरह से wires को solar करेंगे Guys अब यहाँ पर सभी segment के LEDs के positive को एक साथ solar कर देना है तो यह बन जाएगा common anor 56 segment display उसके बाद से हम एक 3 volt की बैटरी से चेक कर लेंगे यह सही है और कोहीं भी solar छूटा तो नहीं यह सारी चेक कर लेने के बाद remaining 3 digit के segment को भी हमें बना लेना है कुछ इसी परकार से जिस परकार से हम लोगों ने इस वाले digit को बनाया चारों डिजिट को बना लेने के बाद यह है हमारा final output और guys आईए अब हम समझ लेते हैं कि इन चारों डिजिट में किस तरह से हम लोगों ने solar किया बारिकी से समझते हैं एकदम circuit diagram में तो यहाँ पर देखे यह है एक LED जिसका anode इस side है और cathode इस side है यहाँ पर देखे positive इस LED का यह वाला है और negative यह वाला है तो guys यहाँ पर देखे एक LED यह बन गया और इसी को अगर 4 LED को इस तरह से अगर रख दिया जाए तो यह हमारा एक segment बन जाएगा इसका अगर नाम दे तो यह नाम देता हूँ मैं उसी तरह से B segment बन जाएगा उसी तरह से C segment भी बन जाएगा D, E, F और G segment बन जाएगा और यह total 7 segment बन गये guys और इसी तरह से मैंने इस board में LEDs को insert किया अब यहाँ पर सभी LEDs के positive यानि की anode को एक साथ connect कर देना है जो की common anode बन जाएगा उसके बाद 7 segment में से 44 LED के cathode leg यानि की negative legs को connect करना है उसके बाद यह बन जाएगा एक digit के लिए गज उसी तरह से same process से हमें दूसरे digit के लिए भी बनाना है और तीसरे digit के लिए भी और चोथे digit के लिए भी तो यह 4 डिजिट बन गया हमारा कुछ इस तरह से अब आईए देखते हैं dot LED का तो dot LED में हमें कुछ नहीं करना दो LED उपर लगाना है और दो LED नीचे उसके बाद इन 4 LED के wires को हमें parallel में connect कर देना है मतलब कि 4 LED के positive को एक साथ connect करना है और 4 LED के negative को एक साथ connect करना है तो यहां से एक output आजाएगा हमारा एनोड और दूसरा output आजाएगा क्या थोड इस dot LED का positive side इस side हो गया और negative side इस side हो गया तो गाइस यहां पर मैं dot LED को हटा दिया हूँ ताकि जो अभी हम लोग wiring करने जा रहे हैं उसमें disturbance ना हो तो यहां पर अब हमें क्या करना है जो digit 1 का segment ये का cathode है उसे connect करना है digit 2 के segment ये के cathode के साथ फिर जो digit 3 है उसके segment ये के cathode के साथ connect करना है और फिर उसी तरह से digit 4 के segment ये के cathode के साथ connect करना है मतलग कि ये जो 4 digit है उसके segment ये के cathode को एक साथ connect करना है कुछ उसी तरह से segment B के सारे cathodes को एक साथ solar करना है और same process से segment C भी हो जाएगा segment D, E, F और G के cathode को एक साथ हमें connect कर लेना है कुछ इस परकार से उसके बाद guys ये देखे 7 segment का 7 wires निकल गया A, B, C, D, E, F और G अब guys common anode के wires को connect करना है तो ये anode 1 का wire हो गया anode 2 का कुछ इसी परकार से output आ जाएगा anode 3 का output आ जाएगा और anode 4 का wires इस परकार से output आ गया और ये 4 wires इधर से बाहर आ गये तो जिस परकार से मैं इस symmetric diagram में आप लोग को बताया wires को connect करना उसी परकार से हमें board में भी connect करना है लेकिन आपको एक चीज ध्यान रखना है कि यहाँ पर मैं segment A, B, C, D, E, F, G front side से बताया हूँ just यहाँ पर ध्यान दीजे कि इस board में हम इसके opposite side से wires को connect करने वाले हैं तो यहाँ पर segments transform हो जाएंगे चलिए guys अब wires को connect कर लेते हैं board में तो देखिए यहाँ पर इस black wire को मैं इस digit के segment A के negative में connect कर रहा हूँ यहाँ पर देखिए इसका A में connect हो गया और इस digit का segment A के negative सारे को negative में ही connect करना है बस segment के A को A के साथ और B को B के साथ तो सारे A segment हमारा connect हो चुका है black wire से तो अब इस segment को कनेक्ट करना हमें इस डिजिट के सिग्मेंट के साथ और फिर नेक्ष्ट डिजिट के साथ में फिर हमें कनेक्ट करना है और इसी तरह से फिर एक और कनेक्ट कर देना है इस लास्ट वाले डिजिट के सिग्मेंट में तो यह कनेक्ट हो गया अब नेक्ष्ट इसी परकार से हमें सभी डिजिट के सभी सिगमेंट को कनेक्ट कर लेना सातों सिगमेंट को कनेक्ट कर लेना है अब हमारा सारा कनेक्ट हो गया बचा हमारा लास सिगमेंट का तो लास सिगमेंट जी है जी को भी सैम इसी तरह से कनेक्ट करना है दूसरे डिजिट के जी से कनेक्ट कर दिया और फिर इसका तीसरे डिजिट के भी जी चौथ है डिजिट के भी जी के क्या थोड के साथ तो ये सारे सेवन वायर सेवन सिगमें को connect कर दिया आपस में और अब देख साथ वायर से बाहर निकल जाएंगे सेवन सिग्मेंट ऑर इधर से एनोड के लिए चार वायर निकल जाएंगे इस डीजिट का पॉजिटीव एक निकल जाएगा किश का positive 4 निकल जाएगा तो उसके लिए उसको connect करने के लिए हमें एक दूसरा वायर लेना है कुछ प्रकार से और यह वायर हमारा चार का होगा जिसमें से चार में से मैं यहां पर male female का connector का use किया हूँ sleeve लगा दिया हूँ इसमें से और male वाला यह लगा दिया हूँ header तो मैं जब भी इसको कभी भी चाहूँ तो insert करके लगा सकता हूँ या फिर खोल सकता हूँ आप चाहे तो direct troller भी कर सकते हो तो इन चारो wires को अब हमें connect करना है जो यह सारे digit के positive है उस पे तो यह देखो इस वाले digit के positive में मैं इस वाले wire को यहां पर ऐसे connect कर दिया फिर दूसरे के यहां पर positive से मैं connect कर दिया तीसरे को भी इसी तरह से हमें sam connect कर लेना है इसके अनोड वाले लेयर में और चौंथे को भी तो यह कुछ इस तरह से हमारा यहां तक एक निकल गया हमारा header अब देखिए अब हमें कहां पर connect करना है एक और वायर लेना है seven wires कुछ इस तरह से और इसमें भी आपको header को sleeve के साथ में कुछ इस तरह से लगा लेना है यहां पर देखिए एकदम male female मैंने use किया है और इन seven wires को connect करना है सातो सिग्मेंट में सातो सिग्मेंट कुछ इस प्रकार से देखिए सिग्मेंट नम्मर ये बी सी डी एफ जी ठीक है तो सातों में connect करना है क्योंकि देखो जी इसका इसके साथ भी connector है इसके साथ भी इसके साथ भी तो यहां पर हमारा एक ही जी आउटपुट निकलेगा common तो अब मैं connect करना स्टार्ट करता हूँ सबसे पहले आपको करना है यह से करनेक्ट करना स्टार्ट करना है तो यह मैंने connect किया और बी को मैं भी को किढ़िता हूं ठीकि एक जह स्टार्व होगा यह इजह क्योंकि अभी तो हमारा front मैं इस साथ से दीख रहा है लेकिन जब इस LED को मैं इस side से उल्टाऊंगा तब हमारा यह F segment हो जाएगा तो B इस side वाला होगा तो B में मैं यहाँ पर इसको connect कर देता हूँ C हमारा यह नीचे वाला हो जाएगा तो यह कुछ इस तरह से हमारा connect हो गया 7 segment और 7 segment का एक layer हमारा यह निकल गया और anode के लिए यह निकल गया तो अब हमारा display का काम यहीं पर खतम होता है दो wires और हमें connect करना है यहां से यह एक anode का एक cathode का वह हो गया डॉट LED के लिए हो जाएगा तो इस बीच वाले dot LED के anode को हमें इस red वाले, मैं brown वाले wire से connect करता हूँ था कि पता चले कि यह anode है और यह cathode को मैं connect कर रहा हूँ black वाले wire से है और दो wire हमारा यहां से निकल गया अब हमें इस display के wires को और LEDs को चिपका देना है glue stick से नहीं तो बाहर से कोई धकेल देगा तो है या अंदर किस और आ जाएगा जिस कारण से फिर आपको इसको खोल करके सई से set करना पड़ेगा तो मैं सभी wires को भी सई से चिपका दे रहा हूँ ताकि बाद में या टूटे ना अब हमारा seven segment का display तैयार हो चुका है बनके जिसमें से seven segment का wires यह है जो कि cathode वाला है इसमें से यह से लेकर G तक है और दो यह है एक ground का है और एक dot LED के लिए positive का है और यह है चार anode layer के लिए चार pins है anode का यह common anode का seven segment display बनके तैयार हुआ है गाइस तो अब यह तैयार हो जाने के बाद हमें इसको check करना है तो इसको check करने के लिए हम लोगों को लगेगा एक Arduino Uno जो कि आपको market में 500-500 रुपे में मिल जाएगा तो आपको इसे खरीदना ही पड़ेगा नहीं तो इसके pins यहां पर देखिए इस side है analog का pin इस side है digital का pin तो यहां पर हम लोग इसमें से digital के pin में से यह वाले wires connect करने वाले है जो dot LED का ground वाला pin है उसे हमें ground से connect कर लेना है जैसे कि Arduino में आप देखिए यहां पर pins को पहले देखिए पहले यहां पर ground GND लिखा हुआ यह है ground का उसके ground जो GND लिखा है उसमें से connect करना है हमें dot LED के ground वाले को तो यहां पर मैंने इसको connect कर दिया उसके बाद जो legs है anode का उसको हमें connect करना है तो यह रहा इस तरह से connect हो गया चारो एकदम serially connect हो गया उसके बाद अब हमें जो dot LED का positive wire है उसको भी connect करना है यह हो गया यह भी लग ग segment के जो cathode legs है उसे connect करना है तो उसे किस तरह से connect करना है कि segment यह का हमारा pin no.8 में होगा digital pin का pin no.8 में connect होगा और उसी तरह से serially 7,6,5,4,3,2 में connect कर देना है remaining segments को तो यहां पर मैं इन सारे को connect कर देता हूँ यह देखो यह हो गया इसलिए मैंने इसमें male और female header का use किया है ताकि इसको code करने में और check करने में आसानी होगा direct इसमें लगा दिया insert कर दिया इस 7 segment display के wires को Arduino Uno में insert करने के बाद इस Arduino में हमें programming करना होगा तो programming करने के लिए हमें चाहिए एक type B का cable जो की type B USB port है यह तो इसको क्या करना होगा यहां पर एक लगाना है टाइप B केबल को Arduino Uno में लगाने के बाद हमें USB port को लगाना है अपने laptop में laptop में लगाने के बाद हमें Arduino के software को open करना है लप टॉप में आपको pre installed रखना है और आप चाहे तो Arduino के website से इस software को download कर सकते हो, यह बिल्कुल free है, उसके बाद इसे open कर लेने के बाद हमें coding करना होगा Arduino UNO में, coding करने के लिए आपको सबसे पहले इस software में timer library को upload करना होगा, timer library को upload करने के लिए जाना होगा आपको sketch में, description box में आप download कर सकते हो इस library file को, तो sketch में जाने के बाद include library यहां लिखा हुआ है, इस include library में जाने के बाद, आप देखे, add zip library लिखा हुआ है, तो add zip library में click कर देना है, उसके बाद आप download किया होगे library file को, तो आपका download file में होगा, मैं इस file को इस storage में रखा हूँ, तो जिस storage में है आपका library उस file में आपको जाना है जैसे कि मेरा यहाँ पे है तो यह देखे timer master लिखा हुआ है तो timer master को मैंने click किया और उसके बाद just open में click कर देना है और guys यह आपका add हो जाएगा यहाँ पर मेरा यह library name timer master already exist लिखा हुआ आ रहा है तो आपका ऐसा लिखा हुआ नहीं आएगा मतलब कि timer library आपका upload हो जाएगा अब कैसे check कर सकते हो कि timer library आपका upload हुआ या फिर नहीं हुआ इसमें तो देखिए आपको include library में जाना है यहाँ पर देखिए जस्ट नीचे अगर आप देखेंगे तो देखिए यहाँ पर timer master लिखा हुआ है मतलब कि आपका library add हो चुका है इस software में अब timer library को add करने के बाद अब हमें code को upload करना होगा करने के लिए हमें कुछ settings करना पड़ेगा settings करने के लिए आपको जाना है tools में जाने के बाद board type select करना है आपका Arduino Uno select करने के बाद यहाँ पर port आपको select करना है जिस port में आपका USB लगा हुआ है तो यहाँ पर मेरा com5 में है तो मैंने com5 में यहाँ पर automatically selected है उसके बाद हमें कुछ नहीं करना है जश्ट आपको file में जाना है और description में दिये हुए code को download करके रख लेना है उसको अब file में जाने के बाद open में जाना है open में जाने के बाद जो code आपने download किया उसको यहाँ पर select करना है और open में click कर देना है जैसे ही open में click करेंगे तो यह code कुछ इस तरह से लिखा हुआ आ जाएगा और इस code को आपको इस वाले button पे click करना है इसका मतलब यह की code आपका verify हो रहा है यह compile हो रहा है कि code सही है यह फिर नहीं तो यहाँ पर देखिए done compiling लिख दिया मतलब कि code हमारा सही है उसके बाद आपको second वाले button में click करना है यह वाला button है upload का इसमें से आप आपको code को upload कर देना है और यह देखिए Arduino में code upload हो रहा है और जैसे ही code upload हो जाने के बाद देखिए हमारा जो 7th segment का digital clock है उसमें से कुछ इस तरह से blink और light up जल गई है तो आप देख सकते हो यह एकदम पूरा बढ़िये से काम कर रहा है यह घड़ी सारे के सारे digits इसमें दिख रहा है यहाँ पे एक नहीं दिख रहा है guys वो आप जब stop करोगे adjust वाले button में click करोगे तो वो दिखने लगेगा यह सारे अभी जो 7 segment है वो सारे अभी जल रहे है केवल G को छोड करके G आपका जलेगा यहाँ पे जब time change होगा वो आपका जलने लगेगा मतलब कि अभी जितना जल रहा है उतना अगर आपका clock अभी जल रहा है तो सही है आपका clock यहाँ तक आपने जो digit बनाया वो आपका अभी तक सही है गाइस यहाँ पर Arduino Uno से अभी काम कर रहा है यह वाला घड़ी अगर आप चाहे तो ऐसे भी छोड सकते हो केवल इसके analog Arduino में analog के pin में आप उस button के switch को connect कर लेना उसके बाद फिर आप इसको use कर सकते हो एक IC को आप चाहे तो atmega328P का use कर सकते हो और नहीं तो उससे सस्ता आता है एक atmega8A कुछ इस तरह से यह IC है 28 pin का तो अब इस IC को use कर सकते हो मैं इसी IC को use करके बनाऊंगा केवल IC और circuit तो अब आईए guys मैं आप लोग को बताता हूँ कि किस प्रकार से आप इस Arduino में push button के switch को add कर सकते हो यहाँ पर देखिए तीन switch हमें लेना है दो push button का switch रहेगा और एक adjust का switch रहेगा adjust का switch यहाँ पर एक बार दबाने पर वह hold करके रख लेगा और जो दो push button switch है वह दबाने के बाद फिर वह release हो जाता है उसके बाद यहाँ पर देखिए यह जो तीन switch है इन तीनो switch के एक एक side के wires को हमें connect कर देना है और उसे connect करना है अडिनो के ground वाले पीन से और जो तीनो switch के अलग अलग पीन से उसमें से adjust के switch के wire को connect करना है अडिनो के analog के ये note वाले पीन में next minute वाले पीन को connect करना है अडिनो के analog पीन के A1 वाले पीन में तो guys I hope यहां तक आप लोगों को बहुत ही अच्छे से समझ में आ गया होगा यहां पर देखिए एक थोड़ा सा मुझे problem लग रहा है कि यह जो dot LED है वो थोड़ा जैदा brightness का साथ में blink कर रही है तो मैं चाहता हूँ इसके brightness को कम करना तो इसके brightness को कम करने के लिए हमें चाहिए एक register 220 ohm का यह है dot LED का positive इसके positive में connect कर देता हूँ पहले register यह register connect हो गया और अब हमें इसमें इसको connect करना है और अब देखिए जब register मैंने connect किया तो इसका brightness है वो काफी कम हो गया है तो कुछ इस तरह से अब यह इसका brightness भी कम हो गया और सारे LED का brightness लगबग equal हो चुका है तो guys हमारा circuit इस तरह से कुछ बन के तयार हो चुका है यहाँ पर देखिए यह मैंने wires निकाले हैं चार wires जिसमें से push button के लगेंगे जिस तरह से आपने circuit diagram में देखा होगा उसी को मैं इसमें connect करने वाला हूँ और यह यहाँ पर IC लगेगी at mega ATA और इस तरह से back side में मैंने कुछ इस तरह से sorts किये हैं wire को VCC और ground को तो यह circuit हमारा बनके तयार हो चुका है गाइज में इस circuit को बनाने आप लोगों को next video में बताऊंगा तब तक चलिए इस circuit में IC को लगा करके मैं सारा setup कर लेता हूँ तो इस digital display को यहाँ से मैं खोल देता हूँ और यह अलग हो गया हमारा अब यह display अलग हो गया और इस display को इस pin को यूज करने के लिए मैं इस circuit को यूज करूँगा यह circuit हो गया लेकिन इस display को मैं assemble करूँगा इस वाले box में यह box मेरा already बना हुआ था जिसमें से देखे यहाँ पर क्या-क्या है मैं अच्छे से बता देता हूँ आप लोगों को यह है एक lithium-ion battery 3.7V की 200MH की है जिस कारण से दिन भर मेरा power एकदम दे देता है power supply इसमें से आप चाहे तो दो battery को parallel में use कर सकते हो और charging के लिए मैं यहाँ पर use करूँगा एक इस वाले kit को lithium-ion battery charger है with आपको बताएगा भी full charge है या फिर कितना charge है इसके बारे में आप लोग I think aware होंगे यहाँ पर एक switch को मैं दबा ही रह जाता है दूसरे बार दबाने पर यह उठ जाता है उसके बाद दो push button से over minute के time को change करने के लिए और यह दो LED है जो की diet connect होगा इस module से और यह है charging का micro USB female jack मैंने लगाया है इसमें charging के लिए बस इतना ही कुछ है इसमें अब इसमें सारे circuit को हमें इसमें असेंबल कर के लगा देने है और गायज लगाने के लिए भी बहुत easy process है जिस तरह से आप circuit diagram में देख रहे हो इसी तरह से हमें सारे wires को connect करके इसमें असेंबल कर देने है तो चलिए अब मैं इन सारे को इसी परकार से असेंबल कर देता हूं और यह रहा इसका circuit diagram इसी circuit diagram के अनुसार हमे सभी components के wire को connect करना है so guys finally हमने सारे wires को सही से लगा दिया है और अब इसको मैं fix कर देता हूं इस वाले box में इस वाले box को मैं screw से tight करूंगा यह है gypsum screws मुझे देखने में अच्छा लगता है इसलिए मैं इसी से इसको fix करूंगा आप चाहे तो plywood से भी इसका design कर सकते हो यह आप पर depend करता है कि आप किस लकडी का या फिर किस board से इसको design करोगे सारे screws इसमें भी लग गए और यह बन के अब हमारा ready हो गया चलिए अब इसको थोड़ा सा charge करके या फिर इसको on करके देख लेते हैं तो यह on हो चुका है गाईज और देख सकते हो यहां पर dot led कुछ इस प्रकार से blink कर रहा है यहां पर time को adjust करने के लिए time को set करने के लिए यह तीन buttons लगाये हैं मैंने पहला है adjust का तो adjust को एक बार click करना है उसके बाद देख सकते हो आप यहां पर यह वाला digit है active हो जाएगा और dot led का बंध हो जाएगा तो उसके बाद हमें यह है over का button और के button को press करोगे तो यह over change होगा और दूसरा है minute दूसरे button को press करने पर minute का जो है वो change होगा तीन बज़कर 20 minute अभी हो रहा है दोपहर का तो यह मैंने over में 3 कर दिया और minute में 20 कर देता हूँ अब यह time set हो गया उसके बाद adjust button को एक बार फिर से press कर देना है तो यह देखिए घड़ी चलने लगी है और यह कुछ इस परकार से यह अभी काम करने लगा है guys अब देखिए जैसे ही एक मिनट हो जाएगा एक मिनट के बाद जहां पर 21 है तो 22 हो जाएगा तो कुछ इस परकार से यह काम करने लगेगा देखिए अभी आपके देखते देखते ही मैं यहां पर fast forward कर दे रहा हूं तो आपने देखा 21 से 22 हुआ उसी तरह से 22 से 31 मिनट के बाद हो जाएगा फिर 23 से 24 हो जाएगा अगले मिनट में इसी परकार से यह घड़ी एकदम 12 ओवर्स का है 24 ओवर्स वाला मैं कभी फ्यूचर में बनाने बताऊंगा आप लोगों को लेकिन यह 12 बजे तक ही बजेगा उसके बाद से एक बजना स्टार्ट हो जाएगा तो गाइज मैं आप लोगों को 12 तक सेट करके दिखा देता हूँ और अब देखिए इसको मैं फास फरवर्ड कर देता हूँ और देखिए एक बजता है तो आपने देखा 1269 से एक बज गया गाइस कुछ इसी तरह से यह घड़ी काम करती है और इस प्रकार से आप इस डिजिटल क्लोग को अपने घर में आसानी से इसली बना सकते हो यह वीडियो आप लोगों को बहुत ही पसंद आई होगी पसंद आई तो इस वीडियो को लाइक कर देना और चैनल को सब्सक्राइब कर देना इसी तरह के इंट्रेस्टिंग और वीडियो में तब तक के लिए बावाएँ